नमस्कार दोस्तों, तो ग्रामीण डाक सेवा की जो पोस्ट हैं वो पाँच स्टेट में आ चुकी है। जी हाँ, पाँच स्टेट में। तो मैं आपको बता दूं, पाँच में से तीन स्टेट की लास्ट डेट आज है, यानी कि सात जुलाई 2020। आपको आज कुछ भी करके फॉर्म भरना है दोस्तों। अब मैं बताता हूँ आपको कौन-कौन से स्टेट में वैकेंसीज हैं। पहला है जम्मू कश्मीर, दूसरा है हरियाणा, तीसरा है मध्य प्रदेश, चौथा है उत्तराखंड और पांचवा है राजस्थान। जे एंड के की लास्ट डेट है दोस्तों पाँच अगस्त, यानी कि अभी तकरीबन तकरीबन एक महीना है। राजस्थान की लास्ट डेट है दोस्तों बाईस जुलाई। बाईस जुलाई में अभी थोड़ा सा समय है, लेकिन हरियाणा, मध्य प्रदेश और झारखंड, इन तीनों स्टेट की लास्ट डेट है आज सात जुलाई। इसमें जो सिलेक्शन की प्रक्रिया है वो है सिर्फ और सिर्फ आपके टेंथ के मार्क्स। आपका कोई एग्ज़ाम नहीं है, कोई फिजिकल नहीं है, कोई टाइपिंग नहीं है, किसी भी प्रकार का कोई परीक्षा का पैटर्न इसमें नहीं है। जो सिलेक्शन होगा वो सिर्फ और सिर्फ आपके टेंथ के मार्क्स के बिहाफ पे होगा। अब चलिए बात करते हैं इसमें पोस्ट कौन-कौन से ग्रामीण डाक सेवा में। पहली है ब्रांच पोस्ट मास्टर की, दूसरी है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर की, तीसरी है डाक सेवक की। काफ़ी बच्चों को कन्फ्यूज़न होता है कि इनमें सैलरी क्या होती है, तो मैं आपको बता दूं ब्रांच पोस्ट मास्टर की सैलरी है बारह हज़ार से चौदह हज़ार पाँच सौ। असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और डाक सेवक की जो सैलरी है वो है दस हज़ार से बारह हज़ार। तो ठीक ठाक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसके साथ साथ आप कोई दूसरा अपना सोर्स ऑफ अर्निंग कर सकते हैं। ग्रामीण डाक सेवा में यही बेनिफिट है कि ये आपका एक सब्स्टिट्यूट है। अब आ जाते हैं एज पे। एज क्राइटेरिया 18 से 40 साल है जनरल वालों के लिए। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जैसे कि ओबीसी, तो तीन साल का और रिलैक्सेशन है, यानी कि तिरालीस साल तक। अगर आप एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं तो 45 साल तक, यानी कि पाँच साल का रिलैक्सेशन। और अगर आप पीडब्ल्यूडी यानी कि डिसेबिलिटी से बिलोंग करते हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी, तो आपको मिलेगा 10 साल का रिलैक्सेशन, यानी कि आप भर सकते हैं 50 साल तक। अब इसमें बात करते हैं जो क्वालिफिकेशन है। बेसिकली क्वालिफिकेशन में काफ़ी बच्चों को कन्फ्यूज़न हो रहा था कि कंप्यूटर का बेसिक ट्रेनिंग कोर्स कैसे होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं वो कंपलसरी है। बेसिक ट्रेनिंग कोर्स करना कंपलसरी है, मिनिमम सिक्सटी डेज़ का होना चाहिए। अगर आपके पास वो नहीं है और आपने ट्वेल्थ में या ग्रेजुएशन में कभी भी एज अ सब्जेक्ट कंप्यूटर पढ़ा हुआ है तो आपका वो चल जाएगा। तो समझ में आया दोस्तों, कंप्यूटर का बेसिक कोर्स होना ज़रूरी है और ये आपसे मांगेंगे at the time of joining. ठीक है, अब आगे आ जाते हैं How to apply, apply कैसे करेंगे आप इसको? तो देखिए, आपको गूगल पे जाना है, A P post dot in, इसको खोलना है। आपके सामने स्क्रीन आएगी इंडिया पोस्ट की, उस पर रजिस्ट्रेशन करना है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको फॉर्म फिलअप करना है, वहीं पे फॉर्म फिलअप हो जाएगा। फिर फीस पेमेंट करनी है। ये सारी प्रक्रिया करनी ज़रूर है आपको और बड़े सावधानी पूर्वक करनी है, क्योंकि इसमें करेक्शन का कोई चांस नहीं है। तो आपको फिर से बता दूं, अब काफ़ी बच्चों के सवाल ये होते हैं कि इसको कोई अदर स्टेट का भर सकता है, तो मैं आपको बताऊंगा कि हाँ भर सकते हैं, लेकिन at the time of joining आपको उस एरिए की रेसिडेंसी प्रूफ देना पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि आपका परमानेंट एड्रेस कहीं और का है और अदर स्टेट का है और आप यहाँ पे जॉब कर सकते हो, नहीं, आपको उस एरिया का रेसिडेंशियल प्रूफ देना पड़ेगा, तभी आप उसमें ज्वाइन कर सकोगे। ठीक है दोस्तों, तो इसमें एक और सवाल था कि मेल और फीमेल, क्या इसमें फीमेल फी-, नहीं भर सकती? तो मैं आपको ये भी बता दूं कि मेल और फीमेल दोनों ही इनको भर सकते हैं। तो बेझिझक होके आज इस फॉर्म को भर दीजिए। और कोई क्वेश्चन हो आपका वो कमेंट सेक्शन में लिखिए। Thank you.